Hello dear learners, इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे English ग्रामर का एक काफी important concept, the positions of different adverbs in sentences, कि जो डिफरेंट एडवर्ब्स होते हैं उनको सेंटेंसेस में किस तरीके से पोजीशन किया जाता है और उनकी सेंटेंस में पोजीशंस क्या होती हैं। ठीक है, उसको हम डिटेल में, मतलब पूरा कॉन्सेप्ट जो है the positions of different adverbs in sentences, इस पूरे कॉन्सेप्ट को हम काफी डिटेल में डिस्कस करेंगे। एक दो बेसिक बातें मैं आप लोगों को पहले बता देता हूं, हालांकि मैं भी आपको स्लाइड्स के थ्रू भी समझाऊंगा कि एडवर्ब्स डिफरेंट टाइप्स के होते हैं, adverbs of place, adverbs of manner, adverbs of degree, adverbs of frequency, ठीक है, एंड सम अदर वंस, कुछ और भी टाइप्स होते हैं जो कि हम इस वीडियो में डिटेल में पहले डिस्कस करेंगे। और ये जो पूरा कॉन्सेप्ट है the different positions of adverbs in a sentence, इस पूरे कॉन्सेप्ट को मैं आपको तीन लेक्चर्स में टीच करूंगा। सो एक्चुअली ये बड़ा कॉन्सेप्ट है थोड़ा सा, ठीक है, हम इसको सिंगल एक लेक्चर में नहीं कवर कर सकते थे, तो इसीलिए ये जो आपको पूरा कॉन्सेप्ट है ये थ्री डिफरेंट लेक्चर्स में आपको डिलीवर होगा वन बाय वन। ठीक है, सबसे पहला जो हमारा लेक्चर है उसको देखिए स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि टॉपिक तो आपको समझ में आ ही गया, हम लोग डिस्कस करेंगे positions of different adverbs in sentences. ये कॉन्सेप्ट समझने से पहले कुछ बेसिक्स जो आपको पहले से पता होने चाहिए, इन केस अगर नहीं पता है तो मैं एक बार आपको रिवाइज करवा देता हूं। देखिए, एक दो मेन पॉइंट्स जो आपको ध्यान रखें कि there are two words, adverbs and adverbials. कुछ तो सिंपल वर्ड्स एडवर्ब होते हैं, जैसे कि हमने लिखा now, then, happily, easily, ever, again, ये सिंपल वर्ड्स एडवर्ब्स हैं, ठीक है। But there are some word, there are some phrases and sentences, clauses, sorry, there are some phrases and clauses, they also act as adverbs and we call them adverbials. तो ये जो हमारा लेक्चर है जो मैं आपको तीन पार्ट्स में डिलीवर कर रहा हूं, इसमें हम केवल पोजीशंस ऑफ एडवर्ब्स को डिस्कस करेंगे। सबसे पहले ये बात आप समझ लें, इसमें हम एडवर्बियल फ्रेजेस और एडवर्बियल क्लॉजेस को डिस्कस नहीं करेंगे, ठीक है। उसके लिए फिर हम अलग से कभी दोबारा डिस्कस कर लेंगे किसी और वीडियो में, ठीक है। तो मेनली ये जो आज का या ये जो पूरा मतलब कॉन्सेप्ट मैं आपको थ्री वीडियोस में जो आपके साथ में डिस्कस कर रहा हूं, ये बेसिकली पोजीशन ऑफ एडवर्ब्स को डील करता है कि एडवर्ब्स जो होते हैं उनकी पोजीशन सेंटेंसेस में क्या होनी चाहिए और हमें उनको कैसे प्लेस करना चाहिए, ठीक है। उसके बाद में जो फ्रेजेस या सबऑर्डिनेट क्लॉजेस एडवर्ब्स का काम करती हैं या फिर जो नॉन फाइनाइट वर्ब्स या नॉन फाइनाइट फ्रेजेस जो एडवर्ब्स का काम करती हैं उनको इसमें कवर नहीं किया गया, ठीक है। तो ये एक आप पहले क्लियर कर लें। दूसरा, इसमें आप ये भी ध्यान रखेंगे कि कुछ एडवर्ब्स ऐसे होते हैं कि जो एक से ज्यादा टाइप से बिलोंग कर सकते हैं, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल मैं अगर आपको बताऊं then, तो then जो होता है वो एडवर्ब ऑफ टाइम भी होता है, ठीक है, और एडवर्ब ऑफ कनेक्शन भी होता है, मतलब कनेक्टिव एडवर्ब भी होता है कि दो डिफरेंट स्टेटमेंट्स को जो एक सीक्वेंस में होते हैं उनको कनेक्ट करने के लिए हम उसका यूज करते हैं। इसी तरीके से नेक्स्ट भी होता है, इसी तरीके से रियली भी होता है, रियली एडवर्ब ऑफ डिग्री होता है और कनेक्टिव एडवर्ब भी होता है। तो बेसिकली आपको ध्यान ये रखना है कि there could be some adverbs which may belong to more than one category, ठीक है, जो एक से ज्यादा कैटेगरी से बिलोंग कर सकते हैं, ये आप दिमाग में रखेंगे हमेशा। दूसरा ये ध्यान रखेंगे जो हमारे एडवर्ब्स होते हैं, अगर हम इनको ब्रॉड कैटेगरीज में कैटेगराइज करें, मतलब, तो इनके दो फंक्शन होते हैं। कुछ एडवर्ब्स ऐसे होते हैं जो सेंटेंस जो है हमारा, जो मतलब सेंटेंस है जिसमें हम एडवर्ब यूज कर रहे हैं, वो सेंटेंस जिस कॉन्टेक्स्ट को डिस्क्राइब कर रहा है उस कॉन्टेक्स्ट के सर्कमस्टांसेस को डिस्क्राइब करते हैं। मतलब जो कॉन्टेक्स्ट होता है जिसको हम सेंटेंस के थ्रू एक्सप्रेस कर रहे होते हैं उसके सर्कमस्टांसेस को, प्लेस को, टाइम को, मैनर को, इन्हें डिस्क्राइब करता है। लेकिन कुछ एडवर्ब्स ऐसे होते हैं जो हमारे सेंटेंस को लेकर स्पीकर का ओपिनियन एक्सप्रेस कर रहे होते हैं कि जो हम स्टेटमेंट बोल रहे हैं या हम किसी को कुछ बता रहे हैं उसको लेकर हमारा अपना मतलब थिंकिंग क्या है, हमारा अपने ओपिनियन क्या है, या हम उसको किस पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं। तो कुछ एडवर्ब्स ऐसे होते हैं जो कही गई बात को लेकर व्हाट इज स्टेटेड उसको उसके फॉर्म या उसके स्टाइल पे कमेंट करते हैं। कुछ एडवर्ब्स ऐसे होते हैं जो लिखी गई बात या कही गई बात की सिचुएशंस को डिस्क्राइब करते हैं, मतलब जो कॉन्टेक्स्ट होता है उस कॉन्टेक्स्ट की डिफरेंट सिचुएशंस को डिस्क्राइब करते हैं। ये आप बेसिक बात ध्यान रखेंगे, बाकी अभी मैं डिटेल में समझा दूंगा, ठीक है। तो ये पॉइंट्स मैंने यहाँ पे मेंशन कर दिया, आप अपना स्क्रीनशॉट्स वगैरह लेंगे या Notes वगैरह बनाएंगे वो अपना बाद में देख लेना, ठीक है। Some of the adverbs might belong to more than one type of adverbs, ये ध्यान रखना है। ऐसा नहीं है कि कोई एक पर्टिकुलर एडवर्ब है तो एक पर्टिकुलर टाइप का ही होगा, depending on the context he may belong to some other types, ठीक है। This lecture does not deal with the uses of adverbial phrases and clauses. Adverbial phrases and clauses को इस इन लेक्चर्स में, इन तीन लेक्चर्स की सीरीज में कवर नहीं किया जा रहा है, ठीक है। Some adverbs describe the circumstances of the situation in the sentence. कुछ एडवर्ब्स जो होते हैं वो सर्कमस्टांसेस को डिस्क्राइब करते हैं कॉन्टेक्स्ट की, ठीक है। While some adverbs comment on the style or form of what is said in the sentence. और कुछ एडवर्ब्स ऐसे होते हैं जो सेंटेंस में कही गई बात को लेकर उसकी फॉर्म पे या उसके स्टाइल पे कमेंट करते हैं, ठीक है। खैर आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले मैं आपको एक बार में जल्दी से रिवाइज करवा देता हूं टाइप्स ऑफ एडवर्ब्स, कि there are how many kinds of adverbs, adverbs के टाइप्स क्या होते हैं, ठीक है। क्योंकि जब हमें टाइप्स क्लियर हो जाएंगे तभी हम ये समझ पाएंगे कि किस टाइप के एडवर्ब्स की सेंटेंस में पोजीशन क्या होती है। तो सबसे पहले ना आप एडवर्ब्स के एक बार टाइप समझ लें। देखिए, adverbs of time and adverbs of definite frequency, ये फर्स्ट टाइप है जो हम लोग डिस्कस कर रहे हैं कि ऐसे एडवर्ब्स जो इवेंट के टाइम को या उसकी डेफिनेट फ्रीक्वेंसी को रेफर करते हैं, ठीक है। Today, yesterday, tomorrow, afterwards, before, ago, yet, ठीक है, still, finally, soon, late, already. ये स्टिल दो बार लिख गया है, ठीक है, इसको हटा देते हैं। तो ये आपके एडवर्ब्स ऑफ टाइम हो गए। फिर एडवर्ब्स ऑफ डेफिनेट फ्रीक्वेंसी जैसे डेली, वीकली, मंथली, आवरली, तो ये डेफिनेट फ्रीक्वेंसी के एडवर्ब्स हो गए। डेफिनेट फ्रीक्वेंसी से मतलब क्या समझ लेना, जैसे हमने डेली लिखा तो डेली का मतलब हो गया वंस अ डे, सो ये फ्रीक्वेंसी डेफिनेट हो गई, ठीक है। तो daily is an adverb of definite frequency. या जैसे हमने लिखा आवरली तो इसका मतलब हो गया वंस एन आवर, तो ये फ्रीक्वेंसी डेफिनेट हो गई, तो ये एडवर्ब ऑफ डेफिनेट फ्रीक्वेंसी हो गया। लाइकवाइज अगर हम कहते हैं यहाँ पे मंथली, तो इसका मतलब वंस अ मंथ हो गया, तो ये भी फ्रीक्वेंसी डेफिनेट हो गई। तो ये कुछ तो होते हैं आपके adverbs of time and adverbs of definite frequency. उसके बाद में कुछ एडवर्ब्स होते हैं जो इनडेफिनेट फ्रीक्वेंसीज को रेफर करते हैं, दैट इज अनदर टाइप, वो एक अलग टाइप है, adverbs of indefinite frequency. Always, never, seldom, often, ever, usually, normally, sometimes, occasionally, rarely, regularly, frequently. मतलब ये एग्जांपल्स हैं, आप इनको समझना पड़ेगा, ठीक है, याद रखना पड़ेगा। फिर एक बार बात समझ में आ जाएगी कि एडवर्ब ऑफ इंडेफिनिट फ्रीक्वेंसी क्या होता है, तो आपको याद नहीं रखना पड़ेगा, आप किसी भी वर्ड को देखकर अपने आप जान जाएंगे ये व्हाट काइंड ऑफ एडवर्ब है, ठीक है। तो स्टार्टिंग में तो आपको खैर समझना पड़ता है, बट एक बार बात समझ में आ जाती है, कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाते हैं, then you have to remember, तो आपको याद नहीं रखना पड़ता चीजों को। You can spontaneously answer the questions, आप स्पॉन्टेनियसली आंसर क्वेश्चंस को आंसर कर पाते हैं। तो ये एडवर्ब्स ऑफ इंडेफिनिट फ्रीक्वेंसी जो है ना, इनमें और डेफिनेट फ्रीक्वेंसी एडवर्ब्स में देखिए मैं आपको डिफरेंस समझा देता हूँ। जैसे मैंने यहाँ पे लिखा डेली और मैंने यहाँ पे लिखा ऑलवेज, तो ये दोनों ही एडवर्ब ऑफ फ्रीक्वेंसी है। डेली जो है इसकी फ्रीक्वेंसी डेफिनेट है, वंस अ डे, दिन में एक बार, तो ये फ्रीक्वेंसी डेफिनेट हो गई हाउ मेनी टाइम्स, ठीक है। तो अगर हम ये जान जाए हाउ मेनी टाइम्स, अगर हमें हाउ मेनी टाइम्स का रिप्लाई मिल गया तो इसका मतलब ये फ्रीक्वेंसी है डेफिनेट। लेकिन अगर हम ऑलवेज लिख रहे हैं तो ये हाउ मेनी टाइम्स का रिप्लाई इसमें नहीं है, ठीक है, थ्री टाइम्स, फोर टाइम्स, ये कुछ भी नहीं पता है। तो ऑलवेज से हम ये नहीं बता सकते ये फ्रीक्वेंसी आवरली है, वीकली है, मंथली है, ठीक है, ईयरली है, हम ये मेंशन नहीं कर सकते हैं। तो ये एडवर्ब ऑफ इंडेफिनिट फ्रीक्वेंसी है। तो यहां से ध्यान रखेंगे adverbs of time, adverbs of definite frequency एक साथ एक ग्रुप में, ठीक है, एडवर्ब्स ऑफ इंडेफिनिट फ्रीक्वेंसी दूसरे ग्रुप में, ठीक है। फिर आगे adverbs of place and position. कुछ एडवर्ब्स ऐसे होते हैं जो प्लेस या पोजीशन को रेफर करते हैं, ठीक है, एक्शन के होने के प्लेस या उसकी पोजीशन को रेफर करते हैं, जैसे here, there, away, far, near, near by, up, along, ahead, down, out, off, ठीक है, in, on, upstairs, around, across, above, under, home. तो ये एडवर्ब्स ऑफ पोजीशन और एडवर्ब्स ऑफ प्लेस हैं जिनके थ्रू हम किसी एक्शन, किसी मूवमेंट, किसी पोजीशन को डिस्क्राइब करते हैं, ठीक है। यहाँ पे एक छोटी सी बात आप लोग अगर पहले से ना जानते हो तो हमेशा ध्यान रखना कि जो एडवर्ब्स ऑफ प्लेस होते हैं इसमें most of adverbs, most of these adverbs can act as prepositions also. इनमें से ज्यादातर एडवर्ब्स होते हैं वो प्रेपोजिशंस के तरीके से भी एक्ट कर सकते हैं, ये ध्यान रखना, ठीक है। क्योंकि हमें इस लेक्चर में प्रेपोजिशन को डील नहीं करना है तो हम उसको डिटेल में नहीं जाएंगे, बस मैं आपको बता देना चाहता हूं कि इसमें से कुछ वर्ड्स ऐसे भी होते हैं जो आपके प्रेपोजिशंस भी होते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर हम बात करें तो ये जैसे नियर है, it is a preposition also, up is a preposition, along is also preposition, ठीक है, off is a preposition, down is a preposition, under is a preposition, above preposition, across preposition, around preposition, on preposition, in preposition. तो एडवर्ब्स ऑफ प्लेस या एडवर्ब्स ऑफ पोजीशन जो होते हैं उनमें से काफी ऐसे एडवर्ब्स होते हैं जो एज प्रेपोजिशंस भी यूज किए जाते हैं, ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो हमने यहाँ पे डिस्कस किया adverbs of time and definite frequency, adverbs of indefinite frequency and adverbs of place and position, ठीक है। नेक्स्ट पे आ जाते हैं।
इसके बाद में आगे हमारे adverbs of manner. Adverbs of manner वो होते हैं जिनके थ्रू हम किसी काम के होने के तरीके को रेफर करते हैं। मैनर का मतलब हाउ, कि किसी काम को किया गया देन हाउ, कैसे किया गया। तो मैनर डिस्क्राइब करने वाले एडवर्ब्स भी होते हैं। देखिए, slowly, seriously, sweetly, angrily, foolishly, wisely, bravely, happily, gladly, hesitatingly, confidently, quietly, slowly, badly. तो आप देख रहे होंगे कि English के ज्यादातर एडवर्ब्स जिनके लास्ट में एल वाई लिखा होता है वो एडवर्ब्स ऑफ मैनर होते हैं। हालांकि ये कोई जनरलाइज इसको नहीं करना है फैक्ट को, क्योंकि ऐसा नहीं है कि सारे एडवर्ब्स जिनके लास्ट में एल वाई लिखा होता है वो एडवर्ब ऑफ मैनर ही होते हैं, ऐसा नहीं है। अर्ली के लास्ट में एल वाई होता है लेकिन वो एडवर्ब ऑफ मैनर नहीं होता है, ठीक है, ये ध्यान रखना है। लेकिन, लेकिन, लेकिन हार्डली के लास्ट में भी एल वाई होता है लेकिन वो एडवर्ब ऑफ मैनर नहीं होता है, ठीक है। लेकिन ज्यादातर words, most of words in English which end with L Y are adverbs of manner. ज्यादातर वर्ड्स जो English में एल वाई के साथ में एंड होते हैं वो एडवर्ब्स ऑफ मैनर भी होते हैं, ठीक है, मैक्सिमम ज्यादातर, लेकिन सारे नहीं। उनमें से कुछ वर्ड्स डिफरेंट टाइप के एडवर्ब्स भी हो सकते हैं, कुछ एडजेक्टिव्स भी हो सकते हैं, कुछ नाउन्स वगैरह भी हो सकते हैं, ठीक है। जैसे बॉडीगार्ड मूवी अगर तुमने देखी होगी तो बॉडीगार्ड मूवी में मुझे लगता है सलमान खान का नाम होता है लवली, ठीक है। So Lovely is a noun there because that is the name of a person, otherwise lovely is an adjective, otherwise lovely एक एडजेक्टिव होता है, ठीक है। अच्छा, उस मूवी में सलमान खान का कैरेक्टर नेम है तो वो वहां पे नाउन हो गया। तो ऐसा नहीं कि कोई भी वर्ड जिसके लास्ट में एल वाई लिखा है वो एडवर्ब ही होगा, लेकिन ज्यादातर वर्ड जिनके लास्ट में एल वाई लिखा होता है वो एडवर्ब मैनर होते हैं, ठीक है। And there are some other words which don't end with L Y but still they are adverbs of manner, जैसे वेल है, हार्ड है, फास्ट है, ठीक है। तो ये कुछ ऐसे वर्ड्स हो गए जिनके लास्ट में एल वाई तो नहीं है लेकिन ये एडवर्ब्स ऑफ मैनर है, ये ध्यान रखेंगे। उसके बाद में आगे एडवर्ब्स ऑफ डिग्री, या हम इन्हें कह सकते हैं एडवर्ब्स ऑफ कंप्लीटनेस, कि कुछ ऐसे एडवर्ब्स जो किसी, ए, दूसरे एडवर्ब को, किसी एक्शन को, उसकी डिग्री को, ठीक है, आ, या उसकी कंप्लीटनेस को एक्सप्रेस करते हैं। तो कुछ एडवर्ब्स ऐसे भी होते हैं जो कि एक्शन की कंप्लीटनेस को, कि एक्शन कितना कंप्लीट हो चुका, how much has it got completed, ठीक है, ये बताने के लिए यूज किए जाते हैं। तो हम इन्हें एडवर्ब्स ऑफ डिग्री या एडवर्ब्स ऑफ कंप्लीटनेस कहते हैं। यहाँ पे ध्यान ये रखना है कि एडवर्ब्स ऑफ डिग्री या एडवर्ब्स ऑफ कंप्लीटनेस जो होते हैं ये ऐसे एडवर्ब्स होते हैं जिनका यूज हम एडजेक्टिव्स के साथ में और एडवर्ब्स के साथ में भी करते हैं। देखिए होता क्या, हमें पता है कि एडवर्ब्स की जो डेफिनेशन होती है कि adverbs describe some verb, some adjective और सम अदर एडवर्ब, ओके। तो इनमें से जो एडवर्ब्स ऑफ डिग्री या एडवर्ब्स ऑफ कंप्लीटनेस होते हैं ये वो एडवर्ब्स होते हैं जिनका यूज हम एडवर्ब्स को और एडजेक्टिव्स को डिस्क्राइब करने के लिए भी करते हैं, ये ध्यान रखेंगे, ठीक है। Very, extremely, almost, just, really, nearly, right, terribly, too, ये टू भी एडवर्ब ऑफ डिग्री होता है, ठीक है। So, as, enough, quite, hardly, barely, scarcely, rather, fairly, somewhat, totally, ये हमारे एडवर्ब्स ऑफ, uh, डिग्री या एडवर्ब्स ऑफ कंप्लीटनेस है, ठीक है। कंफ्यूज ना हो, मैं इसलिए दोनों वर्ड मैंने एक साथ ले लिख दिए। अगर मैं एडवर्ब्स ऑफ कंप्लीटनेस कहूं तो आप समझ जाना कि एडवर्ब्स ऑफ डिग्री की बात हो रही है, या मैं अगर एडवर्ब ऑफ डिग्री कहूं तो आप समझ जाना एडवर्ब्स ऑफ कंप्लीटनेस की बात हो रही है।
उसके बाद में एक छोटा सा वर्ड मैं आपको यहाँ पे देखो रेफर कर देता हूं, अगर आप पहले से ना जानते हो। एक पिछली स्लाइड में आपने ध्यान दिया तो हमने एक वर्ड लिखा था क्वाइटली, और यहां पर एक वर्ड हमने ये लिखा है क्वाइट। तो इनका ना एक बार समझ लें ये क्या है। देखिए एक वर्ड है Q U I E T और एक है Q U I T E, quiet, ठीक है। ये जो Q U I E T quiet है ना, क्वाइट, ये वर्ड एक एडजेक्टिव है जिसका मतलब होता है साइलेंट, कीप क्वाइट, ठीक है। ये जो क्वाइट हमने लिखा है Q U I T E, ये एक ADVERB है और जिसका मतलब होता है टू अ ग्रेट एक्सटेंट, मतलब टू अ ग्रेट एक्सटेंट इसका एक्चुअल मीनिंग होता है, लेकिन यहाँ पे समझने के लिए हम इसको कंप्लीटली कह देते हैं, ठीक है। ये जो Q U I T quiet हमारा एडजेक्टिव है जिसका मतलब साइलेंट होता है, इसी की ADVERB फॉर्म ये है क्वाइटली। तो ये जो हमने क्वाइटली लिखा ना Q U I E T L Y, ये ध्यान देना ये Q U I T E L Y नहीं होता है कभी भी, ये होता है Q U I E T L Y और ये ADVERB होता है, और ये इस क्वाइट एडजेक्टिव की ADVERB फॉर्म होती है और इसका मतलब होता है साइलेंटली, वर्क क्वाइटली, ठीक है। तो अगर ये वर्ड तुम्हें कंफ्यूज किया हो तो अपना ध्यान रखना, ये जो छोटी सी बात आपको बताई गई है, ठीक है। उसके बाद में आगे adverbs of certainty. Adverbs of certainty जो होते हैं ये शो करते हैं कि हम किसी चीज को लेकर, मतलब किसी इवेंट के बारे में जिसके बारे में हम डिस्क्राइब कर रहे हैं उसको लेकर हम श्योर कितना है, ठीक है। सर्टेनिटी का मतलब श्योरिटी होता है। तो एडवर्ब्स ऑफ सर्टेनिटी जो होते हैं ये किसी सिचुएशन को लेकर, किसी इवेंट को लेकर हमारी डिग्री ऑफ श्योरिटी को एक्सप्रेस करते हैं कि how much sure are we, हम कितना ज्यादा श्योर हैं, ये बताने के लिए हम इनका यूज करते हैं। प्रोबेबली, पॉसिबली, सर्टेनली, ठीक है, ADVERB ऑफ सर्टेनिटी है तो सर्टेनली तो उसमें होना ही था। Definitely, clearly, surely, obviously, maybe, perhaps, truly, apparently, undoubtedly. तो ये होते हैं हमारे एडवर्ब्स ऑफ सर्टेनिटी। इनके थ्रू हम एक्सप्रेस करते हैं अपनी श्योरिटी कि level of surety, level of certainty क्या है किसी सिचुएशन को लेकर। मतलब कोई भी एक्शन है या कोई इवेंट है, कोई सिचुएशन है जिसके लिए हम ADVERB का यूज कर रहे हैं, उस इवेंट, उस सिचुएशन को लेकर हम कितना ज्यादा श्योर हैं, ये बताने के लिए हम एडवर्ब्स ऑफ सर्टेनिटी का यूज करते हैं। फिर आपके, आपके कुछ कनेक्टिव एडवर्ब्स। कनेक्टिव एडवर्ब्स ऐसे एडवर्ब्स होते हैं जो दो डिफरेंट स्टेटमेंट्स को कनेक्ट करने के लिए यूज किए जाते हैं। These are not proper conjunctions, we don't use them as conjunctions also. हम इनको कंजंक्शंस के तरीके से यूज भी नहीं करते हैं। इनका यूज हम बेसिकली तब करते हैं जब हमने पहले कुछ कहा है, we have stated something earlier and we want to relate it to we want to relate it with something stated after that, ठीक है। तो अगर हमने पहले कुछ कहा है और उसके बाद में कुछ कह रहे हैं और उनमें आपस में कोई कनेक्शन है तो हम वहां पे कनेक्टिव एडवर्ब्स का यूज कर सकते हैं, ठीक है। देखिए, anyway, however, furthermore, nonetheless, nevertheless, also, moreover, therefore, besides, then, next, otherwise, suddenly. These are adverbs of con-, uh, connection. Uh, yeah, you can say simply say connective adverbs, connectors, ठीक है। तो ये एडवर्ब्स आपके कनेक्टिव एडवर्ब्स होते हैं। एक छोटी सी बात ध्यान रखिए, मैं आपको केवल एक बार टाइप समझाना चाहता हूं कि एडवर्ब्स के टाइप्स क्या-क्या होते हैं, अगर आप पहले से नहीं जानते हैं तो एक बार रिवाइज करवाना चाहता हूं, फिर हम इनके यूसेस को डिस्कस करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट आ गया adverbs of comment. Adverbs of comment वो होते हैं जो स्पीकर यूज करता है किसी सिचुएशन को लेकर अपना ओपिनियन, अपना व्यू पॉइंट एक्सप्रेस करने के लिए। सपोज कोई एक सिचुएशन है, ठीक है, और हम उसको किस, हमारा पॉइंट ऑफ व्यू क्या है उसको लेकर, हमारा व्यू पॉइंट, अ, जो है उसको एक्सप्रेस करने के लिए हम एडवर्ब्स ऑफ कमेंट का यूज करते हैं। लकीली ही गॉट एस्केप्ड, ठीक है, surprisingly he won the match, ठीक है, मतलब surprisingly he won the match ये शो कर रहा है कि हम इस इवेंट को लेकर सरप्राइज्ड हैं, मतलब हमारा पॉइंट ऑफ व्यू जो है वो सरप्राइज का है कि we are surprised with it. Arguably, fortunately, astonishingly, believably, simply, theoretically, personally, practically, naturally, technically, ठीक है, ये एडवर्ब्स ऑफ कमेंट होते हैं, ठीक है, और ये स्पीकर का व्यू पॉइंट एक्सप्रेस करते हैं कि किसी सिचुएशन को लेकर, किसी इवेंट को लेकर स्पीकर का अपना व्यू पॉइंट क्या है, ठीक है। फिर आगे adverbs of focus. Adverbs of focus वो होते हैं जो सेंटेंस के किसी एक पर्टिकुलर एलिमेंट को, चाहे किसी सिंगल वर्ड को या किसी सिंगल फ्रेज को या किसी सिंगल क्लोज को स्ट्रेस करने के लिए, फोकस करने के लिए, हाईलाइट करने के लिए स्पीच में यूज किए जाते हैं। मान लीजिए हमने कोई सेंटेंस लिखा और उस सेंटेंस में कोई एक पर्टिकुलर वर्ड या कोई पर्टिकुलर फ्रेज या कोई एक पर्टिकुलर क्लॉज है जिसको हम हाईलाइट करना चाहते हैं, स्पेशली फोकस करना चाहते हैं, ठीक है, तो हम उसके साथ में एडवर्ब्स ऑफ फोकस यूज करते हैं, ठीक है। फोकसिंग एडवर्ब्स कह सकते हो आप इन्हें, एम्फेसाइजिंग एडवर्ब्स कह सकते हो आप इन्हें, ठीक है। Also, just, only, even, really, mainly, mostly, either or, neither, nor, ठीक है, ये हो गया आपके, ठीक है। अच्छा, इनमें से होता है कि ज्यादातर एडवर्ब्स आपने पढ़े होते हैं, जब कभी आपने कंपटीशन की तैयारी की होती है, स्कूल कॉलेज में एडवर्ब्स पढ़े होते हैं, तो यू हैव, मतलब आपने इनको पढ़ा होता है बेसिकली, ठीक है। कुछ ऐसे एडवर्ब्स होते हैं जो आपने स्कूल कॉलेज में या फिर जब आपने कंपटीशन वगैरह की तैयारी की होगी तो वहां पे नहीं पढ़ाए गए होंगे, ठीक है, लेकिन फिर भी अब इनको आप समझने की कोशिश करें। उसके बाद में कुछ एडवर्ब्स होते हैं relative and interrogative adverbs, when, where, why, how. Actually हम इन्हें डब्ल्यू एच फैमिली वर्ड्स कहते हैं बोलचाल में, आम बोलचाल की भाषा में आप लोग सुनते होंगे, इन्हें डब्ल्यू एच फैमिली वर्ड्स कहते हैं लोग। हालांकि मैं इन्हें क्वेश्चन वर्ड्स कहना पसंद करता हूं क्योंकि मुझे क्वेश्चन वर्ड कहना ज्यादा अच्छा लगता है, ठीक है। तो आप इन्हें डब्ल्यू एच फैमिली वर्ड कहें या आप इन्हें क्वेश्चन वर्ड कहें, उससे कोई फर्क नहीं पड़ने जा रहा। ये रिलेटिव और इंटरोगेटिव एडवर्ब्स हैं, ये बेसिक बात है जो आपको ध्यान रखनी है। व्हेन, वेयर, वाई, हाउ, ठीक है।
आ, बाकी एडवर्ब्स की हम पोजीशन डिस्कस करेंगे। इनकी पोजीशन ऑलमोस्ट हमेशा डेफिनेट होती है। रिलेटिव और इंटरोगेटिव एडवर्ब्स की आप ध्यान रखेंगे। When, where, why, how, in words को जब हम क्वेश्चन पूछने के लिए यूज करते हैं तो इनकी पोजीशन होती है सेंटेंस में सबसे पहले, ठीक है। When will the rain stop. तो ये जो हमारे रिलेटिव इंटरोगेटिव एडवर्ब्स होते हैं इनकी पोजीशंस को हम फर्दर स्लाइड्स में डिस्कस नहीं करेंगे, इनको अभी आप यहीं पर समझ लेंगे कि जो रिलेटिव और इंटरोगेटिव एडवर्ब्स होते हैं इनकी पोजीशन हमेशा ही डेफिनेट होती है। अगर हम इनको क्वेश्चन के लिए यूज करेंगे एज एन इंटरोगेटिव एडवर्ब्स तो इनकी पोजीशन सेंटेंस में सबसे पहले होगी। क्वेश्चन वर्ड्स क्वेश्चंस में सबसे पहले लिखे पूछे जाते हैं, ठीक है। लेकिन अगर हम इनको कंजंक्शन के तरीके से यूज करेंगे, सबऑर्डिनेटर के तरीके से यूज करेंगे, तो जो सबऑर्डिनेट क्लॉज बनेगी ये उसके स्टार्टिंग में यूज होंगे। तो अगर हम व्हेन, वेयर, वाई, हाउ को सबऑर्डिनेट क्लॉज फॉर्म करने के लिए यूज करेंगे तो ये सबऑर्डिनेट क्लॉज में सबसे पहले यूज होंगे। अगर हम इनको क्वेश्चन पूछने के लिए यूज करेंगे तो ये क्वेश्चन में सबसे पहले यूज होंगे। तो इनकी पोजीशन डेफिनेट होती है, हमेशा ध्यान रखना, ठीक है। तो ये एडवर्ब्स हमने यहाँ पर डिस्कस किए, ठीक है। Time, definite frequency, indefinite frequency, manner, place, position, connective adverbs, comment adverbs, ठीक है, आपके फोकस एडवर्ब्स, रिलेटिव और इंटरोगेटिव एडवर्ब्स, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। तो टाइप्स ऑफ एडवर्ब्स की बात हो गई। अब कर लेते हैं बात टाइप्स ऑफ पोजीशंस कि भाई आप जैसे हम सेंटेंस में, में एडवर्ब्स को पोजीशन करते हैं तो उनकी पोजीशंस क्या होती हैं, what are different positions in a sentence for an adverb, ठीक है। कि हमने टाइप्स ऑफ एडवर्ब समझ लिया कि भाई टाइप्स ऑफ एडवर्ब्स ये होते हैं, ओके हो गया बात। अब हमें ये समझना है कि जो टाइप्स ऑफ पोजीशंस क्या होती हैं। तो देखिए मैं आपको बताता हूं। टिपिकल पोजीशन किसी भी सेंटेंस में जो एडवर्ब्स की होती है ना वो ये होती है, फ्रंट पोजीशन, मिड पोजीशन, मैंने इसको मिडिल लिखा है, और एंड पोजीशन, ठीक है। तो टिपिकली जो सेंटेंस होता है उसमें जो पोजीशंस ऑफ एडवर्ब्स होती हैं हम उनको front position, mid position, middle भी कह सकते हैं उसको, ठीक है, और एंड पोजीशन के नाम से जानते हैं। तो ये होते हैं typical positions of adverbs in sentences. मैं एग्जांपल की मदद से आपको ये समझाता हूं। देखिए जैसे मैंने एक एग्जांपल लिखा, perhaps these people deliberately manipulated the facts then. अब यहां पे आप एक चीज समझना, परहैप्स एडवर्ब ऑफ सर्टेनिटी है, डेलिबरेटली एडवर्ब ऑफ मैनर है, देन एडवर्ब ऑफ टाइम है। ये तीनों एडवर्ब्स हैं। ये एडवर्ब ऑफ सर्टेनिटी है, ये एडवर्ब्स ऑफ मैनर है, और ये एडवर्ब ऑफ टाइम है। इनकी पोजीशन आप देखो कहां है। दीज पीपल सब्जेक्ट है, ठीक है, मैनिपुलेटेड द फैक्ट्स, ये मैनिपुलेटेड द फैक्ट्स वर्ब है, द फैक्ट्स इसका ऑब्जेक्ट है, और अगर हम उससे भी बड़े तरीके से बात करें तो ये पूरा प्रेडिकेट है।
ठीक है, तो ये जो हमारा सेंटेंस है, अगर हम इसमें एडवर्ब्स को रिमूव कर दें, जैसे परहैप्स है, डेलिबरेटली है, देन है, अगर हम थोड़े समय के लिए मान लें कि इसमें एडवर्ब्स नहीं लिखे हैं, ठीक है, तो ये सेंटेंस आपका ऐसे लिखा जाएगा, these people manipulated the facts. ठीक है, तो ये सेंटेंस अगर हम इसमें एडवर्ब्स देन, डेलिबरेटली और परहैप्स का यूज ना करें तो इस तरीके से लिखना पड़ेगा, these people manipulated the facts. अब यहाँ पे समझना, these people subject है, मैनिपुलेटेड द फैक्ट्स इसका प्रेडिकेट है। तो जो सेंटेंस में एडवर्ब्स की फ्रंट पोजीशन होती है वो यहाँ होती है। अगर हम किसी एडवर्ब को सेंटेंस में सब्जेक्ट से पहले पोजीशन कर रहे हैं तो ये फ्रंट पोजीशन है। अगर हम किसी सेंटेंस में एडवर्ब को सब्जेक्ट और प्रेडिकेट के बीच में पोजीशन कर रहे हैं तो ये मिडिल पोजीशन है एडवर्ब्स की। और अगर हम किसी एडवर्ब को सेंटेंस में at the end of the sentence position कर रहे हैं तो ये उसकी एंड पोजीशन है। मतलब ये टिपिकल पोजीशंस होती हैं सेंटेंस में एडवर्ब्स की। इधर we use sentences in the front position और we use the adverbs in the middle position और we use the adverbs in the end position. कौन से एडवर्ब्स को कहां पे यूज किया जाता है वो खैर आज का हमारा लेक्चर है, उसी उसको हम अब डिटेल में डिस्कस करेंगे। ठीक है, पूरी सीरीज जो है थ्री लेक्चर्स की ये इसी को लेकर है। तो यहां से आपने समझा कि जो टिपिकल पोजीशंस होती हैं एडवर्ब्स की सेंटेंस में वो ये होती हैं, फ्रंट, ठीक है, मिडिल एंड एंड। ठीक है, इसको फिर से मैं बता देता हूं आपको कि these people subject है, मैनिपुलेटेड द फैक्ट्स प्रेडिकेट है। अगर हम किसी एडवर्ब को सब्जेक्ट से पहले पोजीशन करेंगे सेंटेंस में तो ये इसकी फ्रंट पोजीशन है, ये फ्रंट पोजीशन है। अगर हम किसी एडवर्ब को सब्जेक्ट और प्रेडिकेट के बीच में यूज करेंगे तो ये मिडिल पोजीशन है। अगर हम किसी सेंटेंस में एडवर्ब का use at the end of the predicate या at the end of the sentence करेंगे, ठीक है, तो वो उसकी एंड पोजीशन है। तो एडवर्ब्स की पोजीशन ये होती है। अब देखिए यहाँ पे ये जो परहैप्स है ये फ्रंट पोजीशन में यूज हो रहा है एडवर्ब, डेलिबरेटली है मिडिल पोजीशन में यूज हो रहा है एडवर्ब, देन है एंड पोजीशन में यूज हो रहा है एडवर्ब। ठीक है, उसके बाद में नेक्स्ट एग्जांपल पे आ जाते हैं। नेक्स्ट एग्जांपल में हमने लिखा tomorrow all your friends will definitely come and enjoy here. Now see, tomorrow is an adverb of time, definitely is an adverb of certainty, here is an adverb of place. तो ये भी एडवर्ब्स हैं। Tomorrow all your friends will definitely come and enjoy here, ये हमारे एडवर्ब्स ऑफ डिफरेंट एडवर्ब्स हैं। टुमारो एडवर्ब ऑफ टाइम है, डेफिनेटली एडवर्ब ऑफ सर्टेनिटी है, हियर एडवर्ब ऑफ प्लेस है। अगर हम इस सेंटेंस में ये मान लें कि एडवर्ब्स नहीं है तो ये देखो सेंटेंस हमें ऐसे लिखना पड़ेगा, all your friends will come and enjoy, ठीक है, यही हो गया ना। तो ऐसे लिखने से क्या होगा, ऑल योर फ्रेंड्स सब्जेक्ट हो गया इस स्टेटमेंट का, will come and enjoy predicate हो गया इस स्टेटमेंट का, ठीक। अब देखिए, अगर हम किसी ADVERB को सब्जेक्ट से पहले पोजीशन करेंगे तो फ्रंट पोजीशन, सब्जेक्ट और प्रेडिकेट के बीच में यूज करेंगे मिडिल पोजीशन, और at the end of the predicate और at the end of the sentence, क्योंकि end of the predicate end of the sentence भी होता है, तो वो एंड पोजीशन। तो ये टिपिकल पोजीशंस होती हैं एडवर्ब्स की किसी सेंटेंस में, ठीक है। अब इसके हिसाब से अगर हम देखें तो ये जो हमारा टुमारो है, ये ADVERB यूज हो रहा है फ्रंट पोजीशन पे, this adverb is being used in the front position, ठीक है। Definitely is used in the middle position and here is used in the end position. तो टिपिकली जो एडवर्ब्स होते हैं, जो हम इनकी पोजीशंस स्टडी करेंगे, तो एडवर्ब्स के टाइप्स आपने समझ लिए हैं, आपको समझा दिए गए, बता दिए गए, ठीक है। एड और टाइप्स ऑफ पोजीशंस को भी समझ लीजिए कि सेंटेंस में एडवर्ब्स की पोजीशन होती है front position, middle position and end position, ठीक है। खैर, इसके बाद में एक छोटी सी बात और ध्यान रखेंगे कि there are some adverbs which, which are the adverbs of predication. हम इनको एडवर्ब्स ऑफ प्रेडिकेशन कहते हैं। आप ज्यादा टेक्निकल टर्म अगर प्रेडिकेशन नहीं समझ पा रहे हैं तो आप सिंपली इतना याद रखेंगे कि there are some adverbs which act as complement to the verb. कुछ एडवर्ब्स ऐसे होते हैं जो वर्ब्स के लिए कॉम्प्लीमेंट का रोल प्ले करते हैं। तो जो एडवर्ब्स वर्ब के लिए कॉम्प्लीमेंट का रोल प्ले करते हैं वो एंड पोजीशन में ही यूज होते हैं, क्योंकि वो वर्ब के लिए कॉम्प्लीमेंट होते हैं तो वो वर्ब से पहले आ नहीं सकते, ठीक है। देखिए होता क्या, हमारा जो सेंटेंस होता है, ये बेसिक बातें सबको पता होंगी, उनमें सब्जेक्ट होता है, ठीक है, और वर्ब होती है। अब फिर वर्ब के बाद में चाहे कुछ ADVERB है, ऑब्जेक्ट है या नहीं है, वो अलग बात है, लेकिन सब्जेक्ट है और वर्ब जरूर है, ठीक है। अब इसमें क्या होता है कि अगर हम किसी ADVERB को यहां पर यूज कर रहे हैं तो वो फ्रंट पोजीशन में यूज हो रहा है, यहां पर यूज कर रहे हैं तो मिडिल पोजीशन में यूज हो रहा है, यहां पर यूज कर रहे हैं तो एंड पोजीशन में यूज हो रहा है। तो अब अगर मान लीजिए कोई ADVERB ऐसा है जो वर्ब के लिए कॉम्प्लीमेंट का काम करेगा, ठीक है, which is a complement to the verb, तो उसको हम पहले पोजीशन कर नहीं सकते क्योंकि कॉम्प्लीमेंट है वो बाद में ही आएगा, ठीक है। और चूंकि वर्ब का कॉम्प्लीमेंट है तो सब्जेक्ट के आसपास यूज भी नहीं हो सकता, वो यूज भी वर्ब के बाद ही होगा, तो फिर हम उसको बाद में ही पोजीशन करते हैं। तो ये जो एडवर्ब्स ऑफ प्रेडिकेशन होते हैं ना, इनकी पोजीशन हमेशा वर्ब के बाद होती है क्योंकि वो वर्ब के कॉम्प्लीमेंट्स होते हैं, ठीक है। ये जो प्रेडिकेशन वाला रोल होता है ये एडवर्ब्स ऑफ प्लेस और एडवर्ब्स ऑफ टाइम प्ले करते हैं, मतलब एडवर्ब्स ऑफ प्लेस और एडवर्ब्स ऑफ टाइम को हम मेनली कॉम्प्लीमेंट्स के तरीके से यूज करते हैं। मैं दो एग्जाम्पल से समझाता हूँ। देखिए, the roaring element, sorry, the roaring lion was nearby. अब यहाँ पे एक चीज समझना, ये जो रोरिंग हमने लिखा ना, that is not the main verb, ये मेन वर्ब नहीं है, ये एक पार्टिसिपल है, प्रेजेंट पार्टिसिपल है बेसिकली, ठीक है। तो ये जो हमने द रोरिंग लॉयन लिखा ना, ये हमारा सब्जेक्ट है, वॉज वर्ब है। अच्छा, वॉज जो है ना ये लिंकिंग वर्ब है, आप लोग जानते होंगे लिंकिंग वर्ब्स हैं। Linking verbs can't be used without complements, उनको हम बिना कॉम्प्लीमेंट के यूज नहीं कर सकते। तो जो नियर बाई हमने लिखा ना, ये ADVERB ऑफ प्लेस है जो कि कॉम्प्लीमेंट कर रहा है वर्ब को। तो जो ये एक पोजीशन ये भी होती है, आप ध्यान रखेंगे। एक पोजीशन हो गई फ्रंट, मिडिल, एंड, और एक फोर्थ पोजीशन हो गई पोजीशन ऑफ प्रेडिकेशन। तो पोजीशन ऑफ प्रेडिकेशन हम कहते हैं उन एडवर्ब्स के लिए जो कि वर्ब के लिए कॉम्प्लीमेंट का रोल प्ले करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखें, my only friend lives abroad. अब आप इस सेंटेंस में ना एक काम करें, इस सेंटेंस को केवल इतना सपोज करके देखें कि ये सेंटेंस केवल इतना लिखा हुआ है। मान लीजिए आप इतना सपोज करें कि ये सेंटेंस जो है इसमें माय ओनली फ्रेंड सब्जेक्ट लिखा हुआ है और लिव्स वर्ब लिखी हुई है एंड नथिंग इज एल्स, मतलब नथिंग एल्स इज देयर, और कुछ वहां पे नहीं है। तो अपने आप समझ जाएंगे द सेंटेंस इज इनकम्प्लीट। अगर हम केवल इतना लिखें my friend lives, then sentence is incomplete. The verb requires some complement. Verb को कॉम्प्लीमेंट की जरूरत है भाई। लिव्स को लेकर आपको कुछ डिस्क्रिप्शन देना पड़ेगा। इधर you use some reference to place और you use some reference to manner और you use some reference to time. So live verb जो है ना, इट रिक्वायर सम कॉम्प्लीमेंट, इसको किसी कॉम्प्लीमेंट की जरूरत है। तो यहाँ पे देखो जो अब्रॉड है ना, ये ADVERB ऑफ प्लेस है और हमने इसको कॉम्प्लीमेंट बना के लिव्स के साथ में यूज कर दिया। तो यहाँ पे ध्यान देंगे कि जो एडवर्ब्स ऑफ प्लेस होते हैं, एडवर्ब्स ऑफ टाइम होते हैं, ठीक है, they also play the role of predication. So when they are complement to some verbs, they are always positioned after the verb. तो जब हम कभी एडवर्ब्स ऑफ टाइम को, एडवर्ब्स ऑफ प्लेस को कॉम्प्लीमेंट्स के तरीके से किन्हीं वर्ब्स के लिए यूज करते हैं तो उनकी पोजीशन हमेशा आफ्टर द वर्ब्स होती है, ध्यान रखेंगे, ठीक है। चलिए, इससे पहले कि हम लोग आगे बढ़ें, एक दो पॉइंट्स आप और क्लियर कर लें, मतलब बेसिक जनरल जो पॉइंट है, ठीक है, ये और क्लियर कर लें। Longer adverbs are used after shorter adverbs, ये ध्यान रखना है। देखिए, जैसे आप लोगों ने पढ़ा होगा स्कूल कॉलेज में या जब कंपटीशन वगैरह की तैयारी करते होंगे किसी कोचिंग वगैरह में, ठीक है, कि एडवर्ब्स की कुछ सेट POSITIONS होती हैं। जैसे ADVERB of manner, place, time एक कॉमन सीक्वेंस होता है कि पहले ADVERB ऑफ मैनर आएगा, फिर प्लेस आएगा, फिर टाइम आएगा, ठीक है, अच्छी बात है, ऐसा ही होगा। लेकिन इसमें एक बात ध्यान रखनी है, एक जनरल फैक्ट है कि जो लॉन्गर एडवर्ब्स होते हैं, लॉन्गर एडवर्ब्स का मतलब है सपोज कोई फ्रेज या कोई क्लॉज जो एडवर्ब का काम कर रही है, ठीक है, तो वो शॉर्ट एडवर्ब के बाद में यूज होगी। Longer adverbs are used after shorter adverbs, ठीक है, उनका जो प्रिस्क्राइब्ड सीक्वेंस है वो कुछ भी है, लेकिन जब आप उनको इस मतलब साइज के बेसिस पे जब आप उनको कैटेगराइज करेंगे तो शॉर्टर एडवर्ब्स पहले यूज होते हैं, लॉन्गर एडवर्ब्स। मैं एग्जांपल से बातें आपको देखो समझा देता हूं, देखिए यहाँ पे समझना।
They will work honestly there, ठीक है। Second, they will work there with honesty. Now see, honestly adverb of manner है, there ADVERB of place है, सबको पता है, ठीक है। There ADVERB of place है, विद ऑनेस्टी एक फ्रेज है, मतलब एडवर्बियल फ्रेज है जो कि ADVERB ऑफ मैनर है, हाउ का रिप्लाई। अब देखो ये दोनों सीक्वेंस सही है। तो जैसा कि आप लोगों ने पढ़ा होता है कि जो adverbs of manner place time होते हैं उनकी फ्रीक्वेंसी, उनका सीक्वेंस ही होता है, मैनर प्लेस एंड टाइम। पहले ADVERB ऑफ मैनर, फिर ADVERB ऑफ प्लेस, फिर ADVERB ऑफ टाइम, ऐसे होता है ना। तो इस वजह से हमने यहाँ पे ऑनेस्टली को जो ADVERB ऑफ मैनर है पहले लिखा और ADVERB ऑफ प्लेस जो है देयर है उसको बाद में लिखा। अगर हम इसे ऐसे लिख दें they will work there honestly तो ये गलत हो जाएगा, इसको हमें ऐसे ही लिखना पड़ेगा they will work honestly there. तो adverb of manner adverb of place से पहले आएगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखें तो ऐसा नहीं हो रहा, यहाँ पे ADVERB ऑफ प्लेस हमने देयर पहले लिखा है और adverb of manner with honesty बाद में लिखा है। ऐसा हमने क्यों किया? क्योंकि जो देयर है ना ये एक एडवर्ब है, ये एक सिंपल वर्ड है जो एडवर्ब का काम कर रहा है, लेकिन जो विद ऑनेस्टी है ये एडवर्ब नहीं है, ये एक फ्रेज है जो एडवर्ब का काम कर रही है और ये एडवर्बियल फ्रेज है, तो हमने इसको बाद में पोजीशन किया, ठीक है। तो यहाँ पर आपको बेसिकली ये बात ध्यान रखनी कि एडवर्ब्स ऑफ मैनर जो होते हैं, ठीक है, या ADVERB ऑफ प्लेस होते हैं, ADVERB ऑफ टाइम होते हैं, इनका अपने एक डेफिनेट सीक्वेंस होता है कि पहले मैनर आएगा, फिर प्लेस आएगा, फिर टाइम आएगा। लेकिन लॉन्गर एडवर्ब्स जो होते हैं, लॉन्गर एडवर्ब्स का मतलब है जो फ्रेजेस या जो क्लॉजेस एडवर्ब्स का रोल प्ले करती हैं वो शॉर्ट एडवर्ब्स के बाद में ही लिखी जाएँगी हमेशा। मैं एक एग्जांपल से बात आपको और समझा देता हूं। देखिए, they will deliver it here tomorrow, ठीक है, एक एग्जांपल हो गया। एक और लिख देता हूं, they will deliver it tomorrow at your residence, ठीक है। अब देखो यहाँ पे समझना, हियर ADVERB ऑफ प्लेस है, टुमारो ADVERB ऑफ टाइम है, टुमारो ADVERB ऑफ टाइम है, at your residence adverb of place है।
ठीक है, तो जैसा कि हमें पता है कि मैनर प्लेस टाइम का जो सीक्वेंस होता है, मैनर प्लेस टाइम, उसके हिसाब से पहले आना चाहिए प्लेस, फिर आना चाहिए टाइम। तो हमने हियर को पहले, टुमारो को बाद में लिखा। अब अगर हम इसे ऐसे लिख दें they will deliver it tomorrow here, तो ये गलत हो जाएगा। तो आपको इसको ऐसे ही लिखना है, they will deliver it here tomorrow. ठीक है, चलिए ये हो गया सही। लेकिन यहाँ पे देखें तो ऐसा नहीं है, यहाँ पे हमने टुमारो जो एडवर्ब ऑफ टाइम है उसको एडवर्ब ऑफ प्लेस से पहले लिख दिया। लॉजिक क्या है? लॉजिक वही है कि टुमारो जो है वो एक सिंगल वर्ड एडवर्ब है, ठीक है, लेकिन जो एट योर रेजिडेंस है वो कोई एडवर्ब नहीं है, वो एक फ्रेज है जो एडवर्ब का काम कर रही है और ये एडवर्बियल फ्रेज है। तो यहां से आपको ये समझना है कि जो लॉन्गर एडवर्ब्स होते हैं वो शॉर्टर एडवर्ब्स के बाद में लिखे जाते हैं, उनसे पहले नहीं लिखे जाते हैं। ये एक छोटा सा पॉइंट है, ध्यान रखना, ठीक है। चलिए एक एग्जांपल से और ये बात समझा देता हूं। He will help you unconditionally, unconditionally now, ठीक है। दूसरा example, he will help you, एक minute, he will help you now without any condition. Now see, unconditionally adverb of manner है, हाउ का रिप्लाई, now adverb of time है, ठीक है, now adverb of time है, without any condition adverb of manner है, हाउ का रिप्लाई है ना। अब देखो यहां पर है क्या, ये जो हमने अनकंडीशनली लिखा है एडवर्ब ऑफ मैनर है, नाउ एडवर्ब ऑफ टाइम है, तो हमें पता है कि जो सीक्वेंस होता है वो मैनर प्लस टाइम होता है, तो उस हिसाब से पहले मैनर फिर टाइम आना चाहिए। तो हमने अनकंडीशनली जो एडवर्ब ऑफ मैनर है हाउ का रिप्लाई उसको पहले लिखा, नाउ जो कि व्हेन का रिप्लाई एडवर्ब ऑफ टाइम है उसको बाद में लिखा, ठीक है, ये सीक्वेंस। अब आप नाउ को पहले अनकंडीशनली को बाद में लिख दो तो ये गलत हो जाएगा। अगर हम इसको ऐसे लिख दें they will help you now unconditionally तो ये गलत हो जाएगा, आपको ऐसे ही लिखना चाहिए, ठीक है। लेकिन यहाँ पे देखो ऐसा नहीं है, यहाँ पे हमने नाउ एडवर्ब ऑफ टाइम को पहले लिखा है और अनकंडीशनली जो विदाउट एनी कंडीशन हमारा एडवर्ब ऑफ मैनर उसको बाद में लिखा। लॉजिक वही है, नाउ एक एडवर्ब है, एक सिंगल वर्ड एडवर्ब है, ठीक है, लेकिन विदाउट एनी कंडीशन एक फ्रेज है जो एडवर्ब का काम कर रही है, तो एडवर्बियल है। तो जैसा कि हमने पढ़ा कि longer adverbs are used after shorter adverbs, तो लॉन्गर एडवर्ब्स जो होते हैं वो शॉर्टर एडवर्ब्स के बाद में यूज किए जाते हैं, ये ध्यान रखना है आपको, ठीक है। तो ये कुछ जनरल फैक्ट्स हैं जो हर कंडीशन में एप्लीकेबल होंगे, तो इनको मैंने इसलिए आपको पहले बता देना चाहता हूं एक बार में। दूसरा example, adverbs are not used between the verb and its object with the exception of adverb particles. देखिए ये हमें सबको पता है कि जो एडवर्ब्स होते हैं, ठीक है, वो हम एडवर्ब्स को वर्ब और उनके ऑब्जेक्ट के बीच में नहीं यूज करते हैं, लेकिन जो एडवर्ब पार्टिकल्स होते हैं उनको हम यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो ये क्या कॉन्सेप्ट है मैं आपको एक एग्जांपल से समझाता हूं, देखो समझना। जैसे हमने एक सेंटेंस लिखा, they will answer honestly these questions, ठीक है। दूसरा हमने लिखा they have, they have never any doubt, they have never any doubt. तीसरा हमने लिखा they realized soon their mistake. अब देखो ये जो हमने सेंटेंस लिखे ना, ये हमसे गलत हो गया, ठीक है। They will answer honestly these questions, they have never any doubts and they realize soon their mistakes. यहाँ पे क्या मिस्टेक्स हुई सबसे पहले समझना। रियलाइज्ड वर्ब है, what did they realize their mistake, ये ऑब्जेक्ट है, ठीक है। हैव वर्ब है, what do they have any doubts, ये इसका ऑब्जेक्ट है। आंसर वर्ब है, what will they answer these questions, इसका ऑब्जेक्ट है, ठीक है। उसके बाद में ऑनेस्टली ADVERB ऑफ मैनर है, never adverb of indefinite frequency है, सून ADVERB ऑफ टाइम है। तो यहाँ पे देखो हमने क्या किया कि वर्ब्स और उनके ऑब्जेक्ट्स के बीच में एडवर्ब्स लिख दिए, तो ये हमसे गलत लिख गया सेंटेंस है, ये आपको सही करने पड़ेंगे, ठीक है। अब इनको सही करने का तरीका क्या है, इनको सही करने का तरीका वही है कि आप इनकी पोजीशन चेंज करो। सबसे पहले समझना कि adverbs are not used between the verb and its objects. Verb और वर्ब के ऑब्जेक्ट के बीच में एडवर्ब्स नहीं यूज होते हैं, ठीक है। तो ये हमारे गलत हो गए सेंटेंस, कुल मिला के गलत है, आप इनको सही कर सकते हो। जैसे ऑनेस्टली ADVERB ऑफ मैनर है तो आप इसको लास्ट में यूज कर लीजिए, ऐसे लिख दीजिए they will answer these questions honestly. हालाँकि हम ऑनेस्टली को अगर चाहें तो आंसर से पहले भी लिख सकते हैं, किस कंडीशन में हमें ऑनेस्टली को आंसर से पहले लिखना पड़ता है वो अभी हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। They have never any doubts, तो ये never adverb of indefinite frequency है, ADVERB ऑफ इंडेफिनिट फ्रीक्वेंसी को वर्ब से पहले लिख दो, तो इसको लिख दो they never have any doubts. अच्छा, सून ADVERB ऑफ टाइम है, ADVERB ऑफ टाइम है तो इसको लास्ट में लिख दीजिए they realise their mistake soon. तो यहाँ पर हमने ये सीखा कि जो एडवर्ब्स ऑफ मैनर होते हैं, ठीक है, मतलब सॉरी एडवर्ब्स ऑफ मैनर की बात नहीं है कि जो एडवर्ब्स होते हैं हम उनको उन वर्ब और वर्ब के ऑब्जेक्ट के बीच में नहीं यूज करते। ये एक पॉइंट है जो आपको ध्यान रखना है। लेकिन फिर हमने कहा कि जो एडवर्ब पार्टिकल्स होते हैं ना वो यूज किए जा सकते हैं। एडवर्ब पार्टिकल से मतलब क्या, देखिए मैं आपको एग्जांपल से समझाता हूँ। मान लीजिए मैंने एक सेंटेंस लिखा, ही टर्न्ड, एक minute, he turned down the volume. दूसरा हमने लिखा they put on they put on new clothes, ठीक है। तीसरा हमने लिखा we have paid back the loan. ये एग्जांपल्स हैं कुछ, ठीक है, आप यहां से समझें उस बात को जो मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं। He turned down the volume, they put on new clothes, we have paid back the loan. अब यहां पे देखो ध्यान से समझना, टर्न वर्ब है, द वॉल्यूम इस वर्ब का ऑब्जेक्ट है, ठीक है, पुट वर्ब है, न्यू क्लॉथ्स इस वर्ब का ऑब्जेक्ट है, पेड वर्ब है, द लोन इस वर्ब का ऑब्जेक्ट है, ठीक है। तो ये वर्ब और ऑब्जेक्ट्स हो गया। अब आप ध्यान से देखें जो हमने डाउन लिखा ना, ये ADVERB है, ये प्रेपोजिशन नहीं है, ध्यान देना है, कोई इसको अगर प्रेपोजिशन समझे बैठा हो, it is not a preposition, on is an adverb, ठीक है, and back is an adverb also. अच्छा एक चीज ध्यान रखना है यहाँ पे, ऑन है डाउन है, these are also prepositions, ये प्रेपोजिशंस भी होते हैं, हालांकि ये इन सेंटेंसेस में प्रेपोजिशंस नहीं है, ठीक है। Back is always an adverb, ये हमेशा ध्यान देना। बैक जो है, अवे जो है, वो हमेशा एडवर्ब्स होते हैं। मैं यहाँ पे बता देता हूँ, आप हमेशा ध्यान रखेंगे, ठीक है, इन बातों का, कि जो बैक है और अवे है ये हमेशा एडवर्ब्स ही होते हैं, ठीक है, ये हमेशा एडवर्ब्स होते हैं। फ्रॉम है, ड्यूरिंग है, ठीक है, ये हमेशा प्रेपोजिशंस ही होते हैं। मतलब काफी वर्ड्स ऐसे होते हैं जो प्रेपोजिशन ADVERB दोनों होते हैं, लेकिन कुछ वर्ड्स ऐसे भी होते हैं जो केवल एडवर्ब्स या केवल प्रेपोजिशंस होते हैं, ठीक है। तो इनमें ना इन वर्ड्स का ध्यान रखेंगे, back and away are always adverbs while from and during are always preposition, ठीक। तो ये जो हमने बैक लिखा ना, ये ADVERB है, ऑन लिखा ये भी ADVERB है, डाउन लिखा ये भी ADVERB है। तो ये जो ADVERB पार्टिकल्स होते हैं, ADVERB पार्टिकल्स हम शॉर्टर एडवर्ब्स को कहते हैं जो प्लेस वगैरह को रेफर करते हैं, ठीक है। मैं अभी बता दूंगा कुछ और एग्जाम्पल। तो इनको हम वर्ब और उसके ऑब्जेक्ट के बीच में यूज कर सकते हैं, जैसे हमने यहाँ पे किया है, तो ये सही है। He turned down the volume, they put on new clothes and we have paid back the loan. अच्छा, अगर हम इनको चाहें तो बाद में भी लिख सकते हैं, मतलब ऐसे भी लिख सकते हैं कि he turned the volume down, they put new clothes on, they have paid the loan back. तो अगर हम इनको चाहें तो एडवर्ब्स को बाद में भी लिख सकते हैं, पहले भी लिख सकते हैं, इधर वे करेक्ट है। We have paid the loan back सही है, we have paid back the loan ये भी सही है, they put on new clothes भी सही है, they put new clothes on सही है, ठीक है, he turn down the volume सही है, he turn the volume down भी सही है। तो ये यहाँ पे ध्यान देना है कि जनरली तो क्या होता है कि वर्ब और उसके ऑब्जेक्ट के बीच में हम एडवर्ब्स का यूज नहीं करते हैं, ठीक है, लेकिन जो ADVERB पार्टिकल्स होते हैं दे कैन बी यूज्ड। मैं यहाँ पे कुछ ADVERB पार्टिकल्स आपको लिख देता हूं, इनका अपना ध्यान रखना। देखिए, इन है, ऑन है, आउट है, अक्रॉस है, अवे है, अलोंग है, असाइड है, अराउंड है, ठीक है, बिहाइंड है, बिसाइड है, एक मिनट, क्या हो गया, चलो मैं फिर से लिख देता हूँ। असल में ये होता है ना, ये ये जो डस्टबिन सब बना हुआ है ना, इसको अगर प्रेस कर देंगे तो जो भी आपने लिखा होगा वो सारे एक साथ ही डिलीट हो जाता है। मैं इरेजर सेलेक्ट करना चाहता था वो कंप्लीट ही हो गया। चलिए मैं कोई नहीं फिर से लिख देता हूँ। देखिए adverb particles, in, out, over, on, by, behind, before, forward, ठीक है, along, away, ahead, aside, down, up, off, back, etcetera. तो ये कुछ कॉमनली यहाँ पे मतलब यूज होने वाले ADVERB पार्टिकल्स मैंने मेंशन कर दिए हैं, आप इनका ध्यान रखेंगे, ठीक है। In, out, over, on, by, behind, before, forward, along, away, ahead, aside, down, up, off, back वगैरह वगैरह, ठीक है। तो ADVERB पार्टिकल्स को हम वर्ब और उसके ऑब्जेक्ट के बीच में यूज कर सकते हैं, लेकिन बाकी एडवर्ब्स का यूज वर्ब और उसके ऑब्जेक्ट के बीच में नहीं करना चाहिए। इधर adverb should be positioned before the verb और आफ्टर द ऑब्जेक्ट, ठीक है। तो ये जनरल पॉइंट्स हैं, दोनों ध्यान रखना। मैं फिर से आपको याद दिला देता हूँ कि लॉन्गर एडवर्ब शॉर्टर एडवर्ब से पहले लिखे जाते हैं, वो सॉरी बाद में लिखे जाते हैं, उनका जनरल सीक्वेंस कुछ भी होता हो, ठीक है। एडवर्ब्स को वर्ब और उनके ऑब्जेक्ट्स के बीच में नहीं यूज करना है, except for the adverb particles. Adverb particles use हो सकते हैं, ठीक है, लेकिन बाकी एडवर्ब्स का यूज वर्ब और उनके ऑब्जेक्ट के बीच में मत किया करो, ठीक है। तो मुझे लगता है कि ये जो हमारा मतलब पहला लेक्चर था ना, उसके लिए इतना ही कंटेंट था, तो ये हमारा पहला लेक्चर कंप्लीट हो गया। एक छोटी सी इंफॉर्मेशन मैं आप लोगों के साथ में और शेयर करना चाहता हूं। मैं उन बच्चों को लेकर बहुत क्या कहूं, थैंक यू कह सकता हूं कि जो हमारा असेक फर्स्ट प्रोग्राम स्टार्ट हुआ था कि we started a program for teachers of English, ठीक है, वो काफी टाइम से हमने होल्ड पे कर रखा है। उसकी वजह ये है कि अभी देखिए कोचिंग्स अलाउ है नहीं, सबको पता है कि अभी गवर्नमेंट ने कोचिंग्स को अलाउ नहीं किया है, ठीक है। तो आप क्लासरूम बैचेस रन कर नहीं सकते, तो आपके साथ में कोलेबरेट करने का भी कोई फायदा है नहीं, because you are not in a condition to run classroom batches. हम नहीं चला पा रहे तो आप कहाँ से चला लोगे क्लासरूम बैचेस, सबके बंद हैं, ठीक है। तो एक तो इसलिए हम उसको लेकर थोड़ा सा अभी शांत थे, लेकिन अब मुझे लग रहा है कि आने वाले एक या दो महीनों में शायद ऐसा होगा कि क्लासरूम बैचेस जो हैं कोचिंग सेंटर्स अलाउ हो जाएंगे, ठीक है। तो अब मैं उन, उनको लेकर ना एकदम I am totally serious about that. अब मैं उसको लेकर बिल्कुल सीरियस हूँ अपने प्रोग्राम को लेकर, because that is a kind of dream project of mine, ठीक है। वो मेरा ड्रीम प्रोजेक्ट है, उस पर मुझे काम करना है और तो अब मैं उसको लेकर ना काफी सीरियस हूँ और अब हम उसको मोस्ट प्रोबेबली फिफ्टींथ अगस्त के बाद में ना फॉर्मली उसकी प्रोसेस स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। तो जो भी टीचर्स हैं English टीचिंग करते हैं, अपना इंस्टीट्यूट रन करते हैं या किसी कोचिंग सेंटर को रन करते हैं या किसी स्कूल कॉलेज में पढ़ाते हैं, अगर वो हमारे साथ में कोलैबोरेट करना चाहते हैं, ठीक है, और मतलब उन्हें लगता है कि हमारे साथ जुड़ने से उन्हें कुछ फायदा होगा कंटेंट को लेकर या टेक्निक्स को लेकर या जो भी मतलब, ठीक है, तो वो हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। एट अर्लीस्ट आप कांटेक्ट करें, ठीक है। कांटेक्ट करने का मैं तरीका आपको बता देता हूँ। This is the WhatsApp number nine eight nine one nine nine one nine five nine. You have to leave a WhatsApp message on it, ठीक है। आपको एक WhatsApp मैसेज इस नंबर पर ड्रॉप करना है कि I am interested to join the special program for teachers, ठीक है। तो कि टीचर्स के लिए जो हमारा प्रोग्राम है आप उसको ज्वाइन करने में इंटरेस्टेड हैं, ये लिखकर आप एक WhatsApp मैसेज मुझे ड्रॉप कर दें, ठीक है। फिफ्टींथ अगस्त के बाद में आपसे टाइम लेके हम आपको पर्सनली कॉल करेंगे, मतलब I I make I myself call you, ठीक है, मैं खुद आपको कॉल करूंगा। और उसके बाद में फिर हम एट अर्लीस्ट हमारी कोशिश होगी कि टीचर्स डे जो है फिफ्टीन सितंबर, उससे पहले मैं ये सारी प्रोसेस आपकी फिनिश करूं, ठीक है, कि जो भी मतलब स्क्रीनिंग वगैरह है वो उससे पहले हो जाए। और फिर फिफ्टीन अगस्त के बाद में हम टीचर्स को लेकर अपना प्रोग्राम लॉन्च कर देंगे, फॉर्मली लॉन्च कर देंगे। मतलब मैं आपको बता देता हूँ कुछ, अगर आप हमारे साथ टीचर एज ए टीचर हमारे साथ कोलैबोरेट करना चाहते हैं तो ऐसा नहीं कि मैं आपको पढ़ाने का कोई मौका दूंगा कि आप आइए हमारे यहाँ पढ़ाइए, ऐसा कुछ नहीं करना है। आप जो अपना सेंटर चला रहे हो, आप अपना जिस स्कूल कॉलेज में पढ़ा रहे हो, ठीक है, या आप जिस इंस्टीट्यूट को चला रहे हो, आप उसी को चलाइए, आप वहीं पे पढ़ाइए, ठीक है। प्रोग्राम्स English के मेरे होंगे, मतलब मैं आपको दूंगा सिलेबस, आपको वो बच्चों को पढ़ाना है, ठीक है। उसके लिए आपको अगर कोई ट्रेनिंग की जरूरत होगी तो वो मैं आपको प्रोवाइड करूंगा, Assignments मैं आपको प्रोवाइड करूंगा, ठीक है। असेसमेंट बच्चों का मैं करूंगा, बच्चों का टेस्ट मैं लूंगा, इवेल्युएशन मैं करूंगा कि मैं जितना एक्सपेक्ट कर रहा हूं बच्चे उस लेवल तक तैयार किए जा पा रहे हैं या नहीं किए जा पा रहे हैं, ठीक है, ये ध्यान रखना है। और उसमें क्या होगा मैं आपको बता देता हूं कि जो टीचर्स का हमारा प्रोग्राम होगा, इसमें जो भी टीचर्स हमारे साथ में कोलैबोरेट करेंगे, हमारे साथ में जुड़ेंगे, उनकी फ्रिक्वेंटली क्लासेस होंगी for the revision of the language. कि देखिए अभी क्या होता है कि जनरली लोग पढ़ाते हैं English को कॉन्सेप्ट्स में, रूल्स में या चैप्टर्स में बांट के, लेकिन हम उनको मतलब इस तरीके से प्रिपेयर करेंगे कि जो एक कॉम्प्रिहेंसिव होलिस्टिक अप्रोच है लैंग्वेज को लेकर, जिसमें मतलब इस तरीके से मैं आपको क्या बताऊं कि जैसे पंक्चुएशन है, ठीक है, वोकैब है, और अप्लाइड ग्रामर है, और फंडामेंटल ग्रामर है, ठीक है, और कॉन्टेक्चुअल डिफरेंसेस हैं, वो सारे उनके हम क्लियर करवाएंगे, ठीक है। तो it is not going to be easy, मैं सिंपली ये बताना चाहता हूं। और उनको टास्क भी दिए जाएंगे, जो भी हमारे साथ टीचर्स उसमें जुड़ेंगे तो हम उनको रेगुलर टास्क भी देंगे, Assignments प्रिपेयर करने के या लेक्चर प्रिपेयर करने की। भाई मैं आपको एक आउटलाइन दूंगा, एक सिलेबस है। देखिए I have got hundreds of thousands of concepts to prepare, मैंने सैकड़ों कॉन्सेप्ट्स मैंने प्रिपेयर कर लिए हैं और अभी हंड्रेड्स ऑफ कॉन्सेप्ट्स ऐसे हैं जिनके मुझे लेक्चर्स प्रिपेयर करने हैं, तैयार करने हैं, ठीक है। तो अगर मैं अपने आप करूंगा ना तो मुझे लगता है मुझे बहुत टाइम लग जाएगा, बीस तीस साल लग जाएंगे मेरी लाइफ के, ठीक है। तो अगर मुझे अच्छे लोग मेरे साथ में मिल गए तो हो सकता है वो मेरी थोड़ी सी मदद कर दें, वो जो काम मैं बीस साल में कर पाता हूँ मैं दस पंद्रह साल में ही कर दूंगा, ठीक है।
तो मैं आपको क्या करूंगा, अपने टॉपिक्स जो मैंने तैयार किए हैं कि ये टॉपिक्स मुझे तैयार करने हैं, इन पे लेक्चर्स तैयार करने हैं, इन पे कंटेंट तैयार करना है, मैं उन कंटेंट्स की आपको आउटलाइंस दूंगा, ठीक है। आपको उनको कैसे लेक्चर्स तैयार करने हैं, उनको कैसे पूरा मतलब चैप्टर तैयार करना है, वो मैं आपकी मदद करूंगा, लेकिन वो आपके टास्क होंगे, आपको करने पड़ेंगे, ठीक है। तो मतलब मैं आपकी मदद करूंगा तो उसमें आपको भी मेरी मदद करनी पड़ेगी, बात सीधी सी ये है, ठीक है। तो मैं आपके रिवीजन करवाऊंगा लैंग्वेज का पूरा कॉम्प्रिहेंसिव, ठीक है, not just by the chapter और बाय द रूल और बाय द कॉन्सेप्ट, ठीक है। होलिस्टिक, पूरी लैंग्वेज, English language पूरी एक साथ में कैसे अप्लाई करती है, कॉन्टेक्स्ट भी होगा उसमें, ग्रामर भी होगी उसमें, वोकैब भी होगा उसमें, पंक्चुएशन भी होगा, एवरीथिंग, ठीक है। उसके बाद में हमारा प्रोग्राम रहेंगे English के, वो आपको रन करने पड़ेंगे अपने सेंटर्स पे, ठीक है। और you will be the person responsible, आप पर्सन रिस्पॉन्सिबल होंगे बच्चों के इंप्रूवमेंट के लिए, ठीक है। और आपको टाइम टू टाइम टास्क दिए जाएंगे और उन टास्क को आपको कंप्लीट करके हमें देना पड़ेगा, ठीक है। तो अगर इतना सबके लिए आप तैयार हैं तो ये हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है 9891991959, ठीक है। You just drop a WhatsApp message on it कि I am interested in special program for teachers, ठीक है, और मैं स्पेशल प्रोग्राम फॉर टीचर्स को ज्वाइन करना चाहता हूं आपके साथ में, और then we will call you, हम आपको कॉल करेंगे और हम आपको कॉन्टेक्ट करेंगे, ठीक है। और फिर उसके बाद में स्टार्ट करते हैं, ठीक है। So if you are serious don't delay, तो इसको आप डिले ना करें और जल्दी से जल्दी हम अपना ये इवेंट स्टार्ट कर रहे हैं, अपना प्रोग्राम स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है। और बाकी अगर मतलब इतना टीचिंग वगैरह में आपका कोई इन्वॉल्वमेंट है नहीं, शौक आपने English सीखना समझना चाहते हो, then you keep enjoying learning, ठीक है। तो आप हमारे चैनल पे English को एंजॉय करते रहें, ठीक है। So so this lecture is over, ठीक है। Meet you in the next lecture. Thank you everybody, bye.